अनम्यूट कर लीजिए प्लीज।
राजीव जी, जो अभी सूची जारी हुई है उसमें एक संदेश है कि कांग्रेस के बड़े नेताओं को चुनाव लड़ना पड़ेगा। पहले आपको याद होगा भूपेश बघेल जी ने मना किया था कि नहीं लड़ेंगे, लेकिन देखिए भूपेश बघेल जी भी लड़ रहे हैं, ताम्रध्वज ध्वज साहू भी लड़ रहे हैं, केसी वेणुगोपाल भी लड़ रहे हैं और शशि थरूर और राहुल गांधी सब लोग लड़ रहे हैं।
जी
इसका मतलब ये है कि राजस्थान भी जब पहुंचेंगे तो आपको सचिन पायलट का भी नाम देखने को मिलेगा, अशोक गहलोत का भी नाम देखने को मिल सकता है। यानी बड़े नेताओं को चुनाव लड़के एक टास्क पूरा करना है, क्योंकि संख्या भी बढ़ानी है। अगर बड़े नेता नहीं जीतेंगे तो बाकी नेता कैसे उदाहरण बनेंगे, ये एक संदेश है। अब जहां तक आपके अमेठी से लड़ने का प्रश्न है तो हमें कोई कारण नहीं लगता कि अमेठी को छोड़ेंगे राहुल गांधी, कोई कारण नहीं दिखता, ये अटकलें लगती हैं।
जी
लेकिन अमेठी से राहुल गांधी चुनाव लड़ेंगे और रायबरेली एक जरूर सीट है जहां पर की बात उठती है कि सोनिया गांधी जी की जगह कौन लड़ेंगी लड़ेंगी, वो उस पर सबकी नजर है, सबकी उम्मीद है कि वहां से प्रियंका गांधी को मिले टिकट, लेकिन क्या होता है वो देखने वाली बात होगी। मगर कांग्रेस ने इस सूची में जो और एक आध बात एक कॉम्बिनेशन जो बनाया है युवाओं का, खास करके जो 50 साल से कम उम्र के लोग हैं उनको 12 लोगों को टिकट दिया है उनतालीस में, यानी ये रेशियो भी कम से कम 30% के से थोड़ा कम है, ये जा रहा है। तो ये युवाओं को जो सूची है इसको थोड़ा और बढ़ना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है कि इसको बढ़ाने की आवश्यकता है। और उनतालीस में 24 S C S T O B C है, तो ये प्रोपोर्शन अच्छा है कांग्रेस के कॉम्बिनेशन के ख्याल से। फिलहाल इससे इतनी टिप्पणी बनती है।
जी
जी
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जरा आता हूं अनिल सिन्हा जी के पास। अनिल जी, कैसे
मैं कह रहा था कि पंकज जी जो जानकारी एक्सक्लूसिव दे रहे थे कि कांग्रेस 300 सीटों पर लड़ेगी, तो इस एक्सक्लूसिव जानकारी में शुक्ला जी की बात थोड़ी सी सही सटीक बैठती दिख रही है कि जब तक मायावती जी के लिए 40-50 सीट आप छोड़ेंगे नहीं, तब तक मायावती जी से पूरे देश के लेवल पर समझौता नहीं होगा, क्योंकि वो सिर्फ यूपी का समझौता नहीं होगा सीट शेयरिंग पर। और इसी वजह से कांग्रेस इतनी कम सीटों पर लड़ सकती है, अदरवाइज इतनी कम सीटों पर लड़ने का कोई प्रश्न उठता नहीं है। इसलिए मुझे शुक्ला जी की बात और जो भी फिजा में बातें हैं कि सोनिया जी और मायावती जी के बीच संपर्क है और ये बहुत जल्दी डील हो सकती है, मिलकर चुनाव लड़ सकते हैं, इसके कुछ और सिम्टम्स हैं कि बीएसपी ने अब तक उम्मीदवार घोषित नहीं किए, बीएसपी ने चुनाव प्रचार शुरू नहीं किया, बीएसपी ने बहुत सारी चीजें नहीं शुरू की है, और कांग्रेस ने भी यूपी में किसी हद तक अपने आप को रोका है उम्मीदवार जारी करने से, तो इसमें एक बातचीत की जो संभावना है, गुंजाइश है, वो बचती हुई दिख रही है।
दिखाई देती है।
ये बात कहते हुए मैं बिहार पर अब लौटना चाहता हूं कि बिहार में देखिए ये बात सही है कि अनिल सिन्हा सर जी ने जो कहा कि थैली का बहुत अहम महत्व है, तो वो महत्व दिखता है। उपेंद्र कुशवाहा जी क्या करते हैं, तीन सीट लेते हैं, दो सीट उद्योगपति को दे देते हैं, पैसे वाले को, वो उसको बेच देते हैं, उसके बाद तीसरा सीट अपना रख लेते हैं, खुल्लम खुल्ला चलता है। उसी तरीके से मांझी जी भी उसी तरीके से सोचते हैं, या तो परिवार में सीट रहे या परिवार से बाहर जाए तो वो सीट बेच दें। तो एक तो थैली का इंतजाम ऐसे भी होता है, दूसरा है कि हम नहीं बेचेंगे तो कोई दे हमको। जैसे ओम प्रकाश राजभर बोलते हैं हमारे पास पैसा थोड़े है चुनाव लड़ने का, अरे पैसा दो तो हम तुम्हारे साथ गठबंधन करेंगे, ये तो खुलेआम ओम प्रकाश राजभर जी कहते हैं।
जी।
तो उस तरीके से चीजें चल रही हैं और इसको जो लोग जस्टिफाई भी करते हैं और सच्चाई भी यही है। लेकिन इसके बावजूद इसके बावजूद इधर या उधर और जनता के बीच में जाना, चेहरा दिखाना, कुछ ना कुछ बातें रहती हैं। अब है कि दोनों चाचा भतीजा में एक साथ जो छह सीटों का बंटवारा बीजेपी कर ही नहीं पा रही है। भतीजा कह रहा है कि छह सीट हमारी है, चाचा कह रहा है छह सीट हमारी है, तो इसका कोई रास्ता नहीं निकल रहा है। लेकिन इसमें सबसे बड़ा रोल जो प्ले कर रहे हैं वो नीतीश कुमार। नीतीश कुमार को आप देखेंगे जब जब NDA गठबंधन में रहते हैं वो किसी न किसी तरह से उपेंद्र कुशवाहा को बाहर करवा देते हैं और किसी न किसी तरीके से चिराग पासवान उनके साथ रहते हैं तो उनका भी बंटा ढार करा देते हैं। तो इस बार भी आप देखिएगा कोई मतलब अनएड्रेस्ड ये लोग रह जाएंगे इन दोनों के प्रति, कुछ बोलेंगे ही नहीं उपेंद्र कुशवाहा को, कुछ बोलेंगे ही नहीं चिराग पासवान को। इन दोनों के पास समय जितना बीत रहा है अपने पार्टी से दबाव कि कौन इलेक्शन लड़ेंगे, कैसे लड़ेंगे, और टिकट देना भी है तो किस पैसे वाले को टिकट दिया जाए ताकि दूसरे का भी खर्चा निकल सके, ये सारी समस्या भी रहेगी। तो इस समस्या का भी उनको निदान निकालना है कि बीजेपी नहीं देगी तब कैसे लड़ेंगे, क्या छोड़ देंगे मैदान। तो वैसी स्थिति में जो राजद की तरफ से ऑफर है, राजद भी उनको असिस्ट कर सकती है चुनाव लड़ने में, ऐसा नहीं है कि असिस्ट नहीं कर सकती। तो हमें लगता है कि चिराग पासवान की उधर भी बातचीत चल रही है, राजद के साथ में अच्छी बातचीत चल रही है और NDA में कोई पूछ ही नहीं रहा है, कोई नहीं पूछ रहा है चिराग पासवान को, क्योंकि नीतीश कुमार के रहते पूछेगा नहीं, ये भी तय रखिए। तो जो हनुमान थे आज अचानक पता नहीं क्या बन गए अपने आप को, क्योंकि उनके श्री राम तो बदल गए। तो इस वजह से बिहार में जो स्थिति है वो NDA की गड़बड़ है, नीतीश कुमार के रहते उपेंद्र कुशवाहा और चिराग पासवान को NDA में रखा नहीं जाएगा, टिकट उकट नहीं मिलेगा, वो लोग हार पार करके वो जाएँगे महागठबंधन।
जी। कमेंट, वो राज्य है झारखंड, चौदह सीटें, तो चौदह सीट उसमें और जोड़ लीजिए तो एक सौ चौंतीस सीटें होती हैं। क्या झारखंड में, जैसे अब आप लोग कह भी रहे थे हेमंत सोरेन अभी जेल में है, लेकिन उसके बाद से परिस्थितियां बहुत बदलती हुई दिखाई दे रही हैं। जैसे यहां बीजेपी को मुंह की खानी पड़ी, सरकार गिराने चले थे, लेकिन वहां पर परिस्थिति ऐसी बदली कि अब क्या यह कहा जाए, माना जाए कि लोकसभा चुनाव भी बहुत आसान नहीं है बिहार और उत्तर प्रदेश की तरह झारखंड में भी NDA के लिए, बीजेपी के लिए। अनम्यूट कर लीजिए प्लीज, अनम्यूट कर लीजिए।
जी राजीव जी, थोड़े समय में जल्दी से झारखंड की चर्चा कर लें तो झारखंड में आदिवासी सेंटिमेंट बहुत हाई है और जब कल्पना सोरेन के आंसू गिर रहे हैं तो उसके बाद जो प्रतिक्रिया हो रही है, उस प्रतिक्रिया को आदिवासी समाज में, उस प्रतिक्रिया को संभालना बीजेपी के बस की बात नहीं है।
जी
बहुत अलग किस्म से वहां आदिवासी समुदाय हेमंत सोरेन के जेल जाने को देख रहा है। तो ये एक नई स्थिति है। इस कारण से बीजेपी जो कि बहुत अच्छे परफॉर्मेंस के साथ वहां थी, इस बार बहुत मुश्किल में है। हाँ, शहर की कुछ सीटें हैं जहां कंफर्टेबल हो जाती है बीजेपी, जैसे रांची है, धनबाद है, जमशेदपुर है, लेकिन यहाँ भी आसान नहीं रहेगी, यहाँ भी मुकाबला बहुत कड़ा रहेगा इस बार, ये हमें देखने को मिलता है। हम झारखंड तक फिलहाल बोल रहे हैं, आपका समय भी ज्यादा हो गया है, इसलिए ज्यादा समय नहीं ले रहे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। क्लोजिंग कमेंट। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।